वीडियोग्राफी दोस्तों हर कोई शूट करना चाहता है, बट उसके लिए एक परफेक्ट सेटिंग्स की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। मेरे पास आज है सोनी का Z V E ten camera और एक बिगनर लेवल का कैमरा है। अगर आपके पास भी ये कैमरा है तो आज हम जानेंगे इसका कुछ बेस्ट सेटिंग्स। तो दोस्तों जब भी आप वीडियो शूट करना चाहते हो तो इन सेटिंग्स को अप्लाई कर सकते हो। और भी ऐसे वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फटाफट, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर देना। तो जैसे मैंने फर्स्ट में बता दिया था, मेरे पास सोनी का Z V E ten camera है जो एक बिगनर लेवल का बेस्ट ब्लॉगिंग कैमरा है। Personal use, YouTube content creator के लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। अगर आप वीडियो शूट करना चाहते हो तो आपको कैमरे में मैनुअल सेटिंग्स करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपको बहुत अच्छी सेटिंग्स चाहिए, बहुत अच्छा आउटपुट चाहिए, अदरवाइज ऑटो मोड में कब तक यूज़ करोगे यार। तो आ जाओ सेटिंग्स कर लो, कैमरा निकाल लो और मेरे साथ साथ सेटिंग्स करते रहना। मैं कोशिश करूँगा छोटी सी छोटी चीज़ बताने का, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है ना, छोटी छोटी सेटिंग्स को हम मिस कर देते हैं, उसके बाद रिजल्ट में आपको इफेक्ट देखने को मिलता है, कुछ और देखने को मिलता है, जैसा आप सोचते हो वैसा नहीं आता है। तो चलिए आज हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर आप टॉप डायल में देखोगे तो सोनी के पास सिर्फ एक ही स्विच है, एक ही बटन है जिसके साथ फ़ोटो, वीडियो, स्लो मोशन को आप सेटिंग्स कर सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन है इसको देखने के लिए। तो अगर आप लेफ्ट साइड के कॉर्नर पे देखोगे, हालांकि अभी वीडियो मोड पे है बट मैं इसको चेंज करता हूँ तो देखिए स्लो मोशन मैनुअल, उसके बाद फोटोग्राफी मोड। तो लोगों से आप समझ जाओगे कि कौन सी सेटिंग्स मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो लो जी फिर से हम आ गए वीडियो मोड पे। आप कॉर्नर पे देखोगे लोगो तो आप समझ जाओगे वीडियो मोड पे हो। अब जी मैं आपको बताता हूँ बहुत ही कमाल का एक बटन जो कि एफ एन बटन है। फुल फॉर्म की बात करें तो फंक्शन बटन इसको कहते हैं। इसको जैसे आप प्रेस करोगे ना, आपके सामने ना बारह ऐसे कस्टमाइज ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे, बारह ऐसी सेटिंग्स आपके सामने आ जाएंगे जो कि आप शॉर्टकट्स यूज़ कर सकते हो जब भी आप फोटो करो या जब भी आप वीडियो करो। तो जैसे मैं प्रेस करता हूँ ना, मेरे सामने इतने सारे ऑप्शन आ जाते हैं। अगर मैं कैमरे के इंटरनल सेटिंग्स में भी नहीं जाता हूँ ना, तो कहीं ना कहीं यहाँ से भी सब कुछ सेट कर सकता हूँ। इसके बारे में बाद में एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले हम मेन्यू की तरफ बढ़ते हैं और वहाँ से हम बताएंगे। बट उससे पहले भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है जो कि शटर स्पीड और अपर्चर है। तो सबसे पहले शटर स्पीड बताते हैं कि हम शटर स्पीड को क्या सिलेक्ट करते हैं। बट उससे पहले हमें जानना ये ज़रूरी है कि हम रेजोल्यूशन और F P S frame rate क्या सिलेक्ट कर रहे हैं। एग्जाम्पल मैंने क्या किया, फोर के रेजोल्यूशन को सिलेक्ट कर लिया, जो फाइल फॉर्मेट है मैंने फोर के कर लिया, और मैंने F P S frame rate को मैंने यहाँ से ट्वेंटी फाइव पी पे कर लिया। तो जितना ज़्यादा एम बी पी एस उतनी ज़्यादा क्वालिटी इन्फॉर्मेशन आपके वीडियो में आएगी। या तो आप हंड्रेड कर लो या फिर सिक्सटी कर लो, वो आपकी चॉइस है। अब देखिए मैंने ट्वेंटी फाइव पी किया है तो जस्ट टेक्निकली शटर स्पीड उसकी डबल कर देना। अगर आपने ट्वेंटी फाइव किया है तो फिफ्टी, अगर आपने फुल एच डी फिफ्टी किया है तो हंड्रेड।
और अपर्चर को क्या डिसाइड करना है, क्या रखना है यार। अपर्चर तो आप अपने डेप्थ ऑफ फील्ड के अकॉर्डिंग रखिए। अगर आपको बोके ज़्यादा क्रिएट करना है तो एफ वैल्यू को कम कर दीजिए। अगर आपको डेप्थ ऑफ फील्ड ज़्यादा चाहिए, ग्रेटर डेप्थ ऑफ फील्ड चाहिए, foreground, mid mid ground, background सब फोकस में चाहिए तो एफ नंबर को बढ़ा दीजिए। बहुत सिंपल है जी, ज़्यादा टेंशन नहीं लेने का। अब हम मेन्यू के स्टार्टिंग से बात करेंगे, मतलब कैमरा टू वाले ऑप्शन से बात करेंगे, जिसमें वीडियोग्राफी के काफ़ी सारे फीचर्स है। छोटी छोटी मैं सेटिंग्स आपके साथ शेयर करूँगा, बहुत हेल्प मिलेगा। थोड़े कैमरे को क्लोज कर लेते ताकि आपको विजिबिलिटी अच्छी मिल सके। तो सबसे पहले हम बात करते हैं शूटिंग मोड। सोनी में एक चीज़ तो बहुत अच्छी है दोस्तों कि ऑटो मोड के अलावा भी ना आप मैनुअल में मोड के साथ भी ऑटो परफॉर्मेंस कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे ऑटो इंटेलिजेंट का भी ऑप्शन है, मतलब आप वीडियो मैनुअल मोड पे भी जाके उसका भी ऑटो कर सकते हो। ये उनके लिए ज़्यादा अच्छा है कि यार जो स्टार्टिंग में जिनको नहीं समझ आता है कि क्या एक्सपोजर रखे, क्या वाइट बैलेंस रखे, तो ऑटो इंटेलिजेंट पे भी रख सकते हो। तो कैमरा ऑटोमेटिक सब कुछ जज कर लेता है, वो सेट कर देता है। दोस्तों देखो, मैंने पहले ही कहा था कैमरा निकाल लो और मेरे साथ साथ सेटिंग करते रहो। अब देखिए फाइल फॉर्मेट और एफ पी एस जो रिकॉर्ड सेटिंग्स है मैंने इसके बारे में बता दिया है। स्लो मोशन मैं बाद में ऐड करूँगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट, दूसरे नंबर पे बहुत अच्छी सेटिंग्स है दोस्तों, transition speed, auto focus transition speed. Just मैं एक एग्जाम्पल दूंगा। यहाँ पे सामने मैं दो ना टी कप रख लूँगा, मैं थोड़ा सा इसको कट कर देता हूँ। लो जी, सामने आ गए दो टी कप। अब अगर मैं इसको टच करता हूँ तो आप ईजिली से समझ जाओगे कि अभी जो फोकस है ना वो इक्वल है, ना स्पीड में है ना स्लो है, मतलब पूरा बैलेंस है, ठीक है। अब क्या होता है कि जब ए सब्जेक्ट से बी सब्जेक्ट पे आप फोकस शिफ्ट करना चाहते हैं ना, उसमें ना स्पीड कैसी होनी चाहिए यार, फास्ट होनी चाहिए, स्लो होनी चाहिए, ये डिपेंड करता है ना आप किस मोमेंट्स को शूट कर रहे हैं, क्या कैप्चर कर रहे हैं। सबसे एग्जाम्पल, सबसे पहले मैंने क्या किया, ऑटो फोकस की स्पीड को मैंने फास्ट कर दिया। अब क्या होगा, जैसे ही मैं A subject to B subject को टच करूँगा ना, अब देखिए फोकस कितना जल्दी शिफ्ट होगा। बट मैंने इसको रिकॉर्ड नहीं किया, उस समय मैं काम दिमाग से निकल गया था, मैं कार्ड इसमें डाल देता तो वीडियो रिकॉर्ड हो जाती। चलो छोड़िए। तो इसमें क्या होगा ना, जो ऑटो फोकस है ना वो फास्ट शिफ्टिंग हो रहा है। Then मुझे ना स्लो करना है, मतलब A subject to B subject, जैसे दूल्हा दुल्हन, हाँ ठीक है, ए सब्जेक्ट बी सब्जेक्ट मुझे शिफ्ट करना। आप देखना कि जो ऑटो फोकस है ना काफ़ी स्मूथ, ठीक है, वो स्मूथ हो रहा है। कैसे पता चल रहा है, जो मेरा Tracking है ना वो थोड़े से बाद में एक्टिव हो रहा है, ठीक है। तो आप ऐसे कर सकते हो ऑटो फोकस की स्पीड को, काफ़ी अच्छी सेटिंग्स है। उसके बाद आगे बढ़ चलते हैं और हम जाते हैं अगले बेस्ट सेटिंग्स की तरफ, जो है स्टडी शॉट। स्टडी शॉट मतलब जब आप कोई मूवमेंट सब्जेक्ट शूट कर रहे हैं, जब भी आप ब्लॉगिंग शूट कर रहे हैं एज अ वॉकिंग, तो आप क्या कर सकते हो, स्टैंडर्ड कर सकते हो। और अगर आप ट्राइपॉड में गिम्बल में यूज़ कर रहे हो तो ऑफ कर सकते हो। एक्टिव का यूज़ करना है। अब एक्टिव यूज़ करने से जहाँ पे आपको थोड़ा ड्रॉबैक मिलेगा ना, आपका सेंसर क्रॉप हो जाएगा, ठीक है। तो एक्टिव मतलब जब भी आप कोई रनिंग शॉट ले रहे हो, मतलब ब्लॉगिंग भी शूट कर रहे हो, कुछ रनिंग के साथ कुछ भी फुटेज को शूट कर रहे हो तो वहाँ पे क्या होगा, आप एक्टिव शूट कर सकते हो, अदरवाइज स्टैंडर्ड कर दो जहाँ पे वाइब्रेशन डायरेक्शन आपको मिलता रहेगा। देखो दोस्तों, अगर आप फिल्म मेकिंग कर रहे हो, सिनेमेटोग्राफी कर रहे हो तो डिस्प्ले मार्कर का यूज़ हमेशा करो ताकि आपका जो सब्जेक्ट हमेशा मिडिल में रहे, मतलब सेंटर मार्क का यूज़ करो ताकि मिडिल में हमेशा रहे। आप सेफ्टी जोन का यूज़ कर सकते हो, आप एस्पेक्ट रेशियो का यूज़ कर सकते हो ताकि आपकी ना जो फ्रेम पे आपका जो सब्जेक्ट है ना वो प्रॉपर रहे, कितना आपको ऊपर कट करना, नीचे कट करना है, तो ये सब सारी चीज़ें आपको ध्यान में रहेगा। तो आप सेफ्टी जोन या फिर जो सेंटर, इन सभी को यूज़ करो, काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। एस्पेक्ट रेशियो भी देखिए वन पॉइंट एट फाइव जो रेशियो वन है ना उसको यूज़ करो ताकि अप एंड डाउन आपको एक सेफ्टी जोन मिल जाए, ताकि आप उसके अंदर अपने सब्जेक्ट को रख के शूट कर सको। अगली सेटिंग है विजिबिलिटी के लिए। कैसा मतलब कि जब आप रिकॉर्डिंग कर रहे हो तो उसको ऑन करके रखना, डिस्प्ले रिकॉर्डिंग का ना ड्यूरेशन को ऑन करके रखना। जैसे प्रेस करोगे तो एक रेड सर्कल आ जाएगा आपके डिस्प्ले में, आप कंफर्म हो जाओगे कि मेरी रिकॉर्डिंग चल रही है। कई बार ना पता नहीं चलता, छोटे से रिकॉर्डिंग लगा तो उससे पता नहीं चल पाता है। दूसरा जो सेटिंग्स है ना रिकॉर्डिंग लैंप, इससे क्या पता चलेगा जब भी आप रिव्यू कर रहे हो, कैमरे के पास कोई नहीं है, आप अकेले हो, रिव्यू कर रहे हो, तो जैसे ही इसको आप ऑन रखोगे, रिकॉर्डिंग बटन को प्रेस करोगे, एक तो डिस्प्ले में पता चलेगा, दूसरा क्या होगा आपके कैमरे में छोटी सी लैंप लाइट जलेगी। अगर आप अकेले हो, रिव्यू कर रहे हो, तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। तो जलेगा लैंप तो पता चलेगा, कंफर्म रहोगे कि यार ये रिकॉर्डिंग हो रहा है मेरा मेरा जेड फिफ्टी कैमरा मुझे पता ही नहीं चलता, मुझे बार बार कैमरे के पास जाके कंफर्म करना पड़ता है, रिकन्फर्म करना पड़ता है, भाई थोड़ा टेंशन हो जाता है। तो ये आप काफ़ी अच्छा फीचर्स है। अगला जो सेटिंग्स है, इसकी मदद से आप रिकॉर्डिंग बटन को दो कर सकते हो। मतलब एक तो है ये ऊपर बड़ा सा रिकॉर्डिंग बटन, जैसे मूवी शटर वाले को ना, ठीक है, आप ऑन कर दोगे ना तो क्या होगा कि वीडियो जिससे रिकॉर्ड होता है वो तो एक बटन रहेगा ही रहेगा, दूसरा जो बटन होगा ना वो आपका जो शटर रिलीज बटन होगा जिसे आप फोटो क्लिक करते हो वो बन जाएगा। आप देखो ध्यान से देखना, जैसे मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ रिकॉर्डिंग स्टार्ट, ठीक है, जैसे मैंने दोबारा प्रेस किया रिकॉर्डिंग स्टॉप, तो बटन आपके पास दो हो जाएंगे। तो ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। चलिए अब मेन्यू से बाहर आ जाते हैं, और अगर मेन्यू में कुछ बच जाता है ना, छोटी मोटी चीज़ें और भी, तो मैं एक और वीडियो आपके लिए बना दूंगा। तो अब हम बाहर आ गए। अब मैं बात करता हूँ एफ एन बटन के बारे में। तो एफ एन बटन में सबसे पहला जो ऑप्शन मैं आपको बताता हूँ ए एफ सी, जो फोकस मोड होता है। ए एफ सी का मतलब है ऑटो फोकस कंटिन्यू। तो यहाँ पे अगर आप ये चाहते हैं कि आपके सब्जेक्ट को आपका कैमरा ऑल टाइम फोकस करता रहे तो दोस्तों आपको A F C camera use करना है। चलिए थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो रहा है तो मैं क्या करता हूँ ना, डिस्प्ले मार्कर वाले ऑप्शन को सारे को हटा देता हूँ। तो ए एफ सी का यूज़ करना है जब आप चाहते हो कि आपका जो कैमरा है ऑल टाइम आपके सब्जेक्ट को या आपको डिटेक्ट करता रहे, तो ए एफ सी।
यहाँ पे फोकस एरिया में क्या यूज़ करना, फोकस एरिया देखिए समझ जाइए कि आपके एरिया फ्रेम में किस पार्ट को आपको फोकस में रखना है, ठीक है, किस पार्ट को आपको फोकस नहीं चाहिए। पर्टिकुलर अगर एक सब्जेक्ट है, मिडिल में है, कॉर्नर में है, तो आप क्या कर सकते हो ना, एरिया के मदद से सिलेक्शन करके ना उस एरिया को फोकस कर सकते हो। तो यहाँ पे बिना कैमरे को मूव के एरिया के साथ आप कर सकते हो। फ्लेक्सिबल स्पॉट, ये भी अच्छा ऑप्शन है, जिसमें लार्ज मीडियम स्मॉल का ऑप्शन मिल जाता है, ब्रैकेट मिल जाता है, इससे स्मॉल सब्जेक्ट को फोकस कर सकते हो, ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। ज़ी वी टेन में काफ़ी एक अच्छा फीचर है दोस्तों, प्रोडक्ट शो के सेट। मतलब अगर आप प्रोडक्ट रिव्यू बहुत ज़्यादा करते हो तो ज़ी वी टेन अगर आप यूज़ करते हो तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है कि आप प्रोडक्ट का रिव्यू करते हो, फोकस बहुत फास्ट लेगा। कौन कौन आप यूज़ करते हो उस फीचर्स को यार मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अब बात करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट पिक्चर प्रोफाइल में। पिक्चर प्रोफाइल जो सोनी का एक काफ़ी अच्छा फीचर्स है, जिसमें आपको काफ़ी सारे फ़िल्टर टाइप मिल जाते हैं ऑप्शन। आप इनको एडिट भी कर सकते हो, आप गामास को एडिट कर सकते हो, आप कलर्स को एडिट कर सकते हो। इवन अगर आपको लॉग शूट करना है तो पॉसिबल है, सोनी ज़ी वी टेन में लॉग भी पॉसिबल है। जो फिल्म मेकिंग करते हैं, जो ठीक है, जो हाई डायनेमिक रेंज को अचीव करना चाहते हैं, इतने बेसिक मॉडल से भी आप एस लॉग थ्री यूज़ कर सकते हो। तो देखिए अगर आपका सिस्टम अच्छा है, आपका एडिटिंग अच्छा आता है, तो ऑफकोर्स आप एस लॉग ऑप्शन यूज़ करो, जहाँ पे बेटर डायनेमिक रेंज मिल जाएगा। सिनेमैटिक लुक देना है आपको, ठीक है, फिल्म मेकिंग सिनेमाटोग्राफी करना है, तो I think S log three एक बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है। अदरवाइज़ क्या होता है, जो कंटेंट क्रिएटर बिगनर लेवल पे कैमरा परचेज करते हैं उनको इतनी नॉलेज नहीं होती है, बट अगर आप एक प्रोफेशनल हो और आपके पास एक कैमरा है तो आप इसका यूज़ करो। पिक्चर प्रोफाइल सोनी में काफ़ी अच्छे क्रिएटिव्स के लिए इसको दिया गया है, अच्छे कलर एडिटिंग के लिए दिया गया है, तो बहुत ही अच्छी सेटिंग्स है ये। उसके बाद वाइट बैलेंस का यूज़ करना, वाइट बैलेंस का यूज़ करो ताकि आपके जो कलर्स है वो एक्यूरेट आ सके। ज़्यादातर लोग केल्विन यूज़ करते हैं, केल्विन यूज़ करो। उसके बाद सॉफ्ट स्किनिंग का फीचर्स दिया हुआ है। अगर आप पिक्चर प्रोफाइल या कुछ अदर चीज़ें यूज़ नहीं करते हो, कम एडिट करना चाहते हो, तो सॉफ्ट स्किन का यूज़ कर लो, जिसमें मीडियम हाई का ऑप्शन आपको मिल जाता है, जहाँ पे आपका फेस का स्ट्रक्चर थोड़ा स्मूथ हो जाएगा, थोड़ा सा एडिटेड लगेगा, तो इसका भी यूज़ कर सकते हो। अदरवाइज़ अगर नहीं करना चाहते हो मत करना, डिटेल थोड़ी सी कम हो जाती है। बाकी लास्ट में जो ऑप्शन आपको देखने को मिलता है स्टडी शॉट, ये वही है फुटेज को स्टेबल करने के लिए, इसको स्टैंडर्ड पर करके रखिए आप। तो भाई बहुत ही फास्टली हमने सेटिंग्स किया, जहाँ पे सोनी का ज़ी वी टेन कैमरे का बेस्ट सेटिंग्स आप कह सकते हो। फिल्म मेकिंग सिनेमाटोग्राफी के लिए आप अगर करना चाहते हो सेटिंग्स, तो यार ये कुछ बेस सेटिंग्स भी आप कह सकते हो। इसके साथ आप चलिए अप्लाई कीजिए ताकि आपकी जो फिल्म मेकिंग है अच्छा रिजल्ट आ सके। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों, और चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो ऐसे इंटरेस्टिंग और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कोई भी दोस्तों आपसे वीडियो मिस ना हो जाए तो बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर देना दोस्तों। चलिए दोस्तों एक नए वीडियो में जल्दी आपके लिए कुछ नया लेके आते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, अपना ध्यान रखिए।